हे फ्रेंड्स, मैं हूं एनी एंजल। स्वागत है आपका मेरे चैनल पर जिसका नाम है एनीथिंग Amazing. तो कैसे हैं आप and your family, please tell in the comments.
सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल girls जिनकी शादी होने वाली है, लाइफ आपकी चेंज होने वाली है। बहुत सारी आपको मेरी तरफ से ब्लेसिंग है, आप खुश रहें और आपकी लाइफ जो चेंज होने वाली है उसके लिए तैयारी स्टार्ट कर दें। तो अगर आपकी शादी होने वाली है, आप दुल्हन बनने वाली हैं, ब्राइडल हैंडबैग ढूंढना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि उसमें दुल्हन अपने ज़रूरी सामान रख सकती है। ऐसे में बैग के बजट पर समझौता नहीं किया जा सकता। दुल्हन के पर्स में उसका फ़ोन, टिश्यू, लिपस्टिक और कैश जैसे सामान रखने बहुत ज़रूरी होते हैं। इसके लिए पर्स ऐसा चुनें जिसमें सामान रखने की जगह हो और साथ ही उसका लुक आपके वेडिंग लहंगे से मिलता जुलता हो। जानते हैं चलिए कैसे बैग्स या पर्स आप यूज़ कर सकती हैं। जब ब्राइडल की पर्स चुनने की बात आती है तो cluch सबसे पहले नज़र आता है, आंखों के सामने आ जाता है। तो अगर आप cluch लेना चाहती हैं तो हमेशा याद रखिएगा बड़ा cluch लीजिएगा ताकि उसके अंदर आपका सामान सारा आ जाए और उसका कलर हमेशा लहंगे से मिलता जुलता होना चाहिए। अगर आपका मैरून कलर का लहंगा है तो आपका मरून ही cluch होना चाहिए, वाइट लहंगा है तो वाइट cluch होना चाहिए, पिंक है मतलब जैसा भी कलर है वैसे कलर का cluch होना चाहिए और उसमें वर्क भी उसी के मिलता जुलता होना चाहिए। सेकंड थिंग है खूबसूरत धागे वाली लाल गोट पोटली बैग, मतलब कि पोटली वाला जो बैग होता है जिसमें इस टाइप की पोटली बनी हुई होती है, बहुत अच्छा रहता है। पोटली ले जाने में आसान और आरामदायक होती है। आपको बस इसे अपनी बाँह पर लटकाने की ज़रूरत है और इसमें अपनी सभी आवश्यक चीज़ें रख सकती हैं जो भी आपको ज़रूरत हो। अब बात करते हैं box cluch के बारे में। ये वाला cluch जो होता है ये आपके पूरे ब्राइडल लुक को निखार देता है। ये धागे, फूलों और मोतियों के कामों से सजे होते हैं और भी इसमें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट वर्क्स होते हैं और मेन इसमें ये फ़ायदा होता है कि इसमें आपका सामान बहुत सारा एडजस्ट हो जाता है। तो अब मैं बताती हूँ वो टिप्स जो आपको ज़रूर जान लेनी चाहिए। सबसे पहले अपना बजट तय करें कि आप कितने रुपए का पर्स खरीद सकती हैं। ऑनलाइन भी कई विकल्प उपलब्ध हैं। ऑफलाइन ढूंढने से पहले घर बैठकर ऑनलाइन भी देख सकती हैं और क्या ट्रेंड में चल रहा है, कैसा बैग ट्रेंड में चल रहा है, ये ज़रूर देख लीजिएगा। ध्यान रखने वाली बात एक और है कि अगर आप बहुत अच्छा लुक प्रोवाइड करना चाहती हैं तो अपनी सैंडल और अपना पर्स सेम मैचिंग का लीजिएगा, क्योंकि वो बहुत अच्छा लुक देता है अगर आप सेम सेम लेंगे। और ज़्यादा हैवी वाला पर्स भी मत लीजिएगा और ना ज़्यादा मतलब कलरफुल वाला लीजिएगा। कलर ऐसा ही होना चाहिए जो आपके लहंगे का कलर है, तभी आपका जो है पूरा ब्राइडल लुक बहुत खूबसूरत लगेगा। तो ऐसी बहुत सारी जो कि वीडियोज़ हैं मैंने बनाई हैं, आप चैनल पर जाकर विजिट करके देख सकते हैं। और अगर आपको और भी ऐसी टिप्स चाहिए तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। लाइक कीजिएगा अगर पसंद आई हो वीडियो, और अगर नहीं पसंद आई हो तो नेक्स्ट टाइम और अच्छी कोशिश करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जब तक के लिए टेक केयर।